नमस्कार, आप देख रहे हैं abc india, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे घर पर यूरिया तैयार करने के तरीके के बारे में। दो तरीकों से हम बात करेंगे। पहला वो जो भारत के अंदर पुराने टाइम से प्रचलित है और दूसरा वो जो कनाडा के एक यूट्यूबर हैं, नाइल रेड करके उनका चैनल है, उन्होंने जो करके दिखाया, उन्होंने जैसे निकाल के दिखाया, दोनों तरीकों के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि ये मेरे दिमाग में कहां से आया कि कोई तरीका है। तो ये मुझे जब मैंने एक द वायर के अंदर पढ़ा, गूगल पे पढ़ा, हर जगह आ रहा है कि दही से यूरिया बनाया जा रहा है। यूट्यूब पे आप देखेंगे तो कई वीडियो आ जा रही हैं कि दही से यूरिया बनाया जा रहा है। ये कैसे बनाते हैं, सबसे पहले इसके बारे में समझते हैं। आपको क्या करना है, दो लीटर दही के अंदर लगभग 25 किलो यूरिया मिल जाता है, ये दावा किया जा रहा है। तो इसको समझते हैं ये बनाते कैसे हैं। ये लोग क्या करते हैं, दो किलो दही लेते हैं, उस दही को जो है एक मटका ले लेते हैं और मटके के अंदर डाल देते हैं और उसके अंदर डाल देते हैं आपका कॉपर का कोई भी बर्तन है, कॉपर की धातु का कुछ भी बना हुआ है, कील है, टुकड़ा है कॉपर का, चम्मच है, बर्तन है, वो उसके अंदर डाल देते हैं और ऊपर से उसको कस के बांध देते हैं और इसे कम से कम 10 से 15 दिन ये रखते हैं। उसके बाद में इसके, इसको खोलते हैं। जब ये खोलते हैं तो दही का रंग काफी बदल जाता है। फिर उसे क्या करते हैं, उसे पानी में घोल लेते हैं और इसकी स्प्रे कर देते हैं और ये कहते हैं कि इससे नाइट्रोजन की मात्रा पूरी हो जाती है। जो जीव जंतु पौधों के ऊपर होते हैं वो मर जाते हैं, मतलब जो, जो आपके ये मच्छर वगैरह होते हैं ये मर जाते हैं और पौधा जो है वो जल्दी ग्रोथ करने लगता है। यह तरीका भारतीय बाजार का तरीका है दही से यूरिया बनाने का। दूसरी जगह अगर आप देखेंगे, कनाडा के यूट्यूबर ने जैसे निकाल के दिखाया यूरिया, वो तरीका एकदम रियल लगता है। अगर कोई इतनी हिम्मत करे कि उसकी तरह निकाल ले। अब उन्होंने निकाला कैसे, उन्होंने क्या किया, खुद का तीन लीटर पेशाब इकट्ठा किया और पेशाब के बारे में एक थ्योरी है, वो ये कहती है कि एक लीटर पेशाब के अंदर नौ ग्राम, नौ पॉइंट तीन ग्राम यूरिया होता है। और उन्होंने यही किया कि अपने ही पेशाब के अंदर से जो है यूरिया निकाला। तीन दिन का उन्होंने पेशाब लिया, तीन लीटर पेशाब, और उस तीन लीटर पेशाब के अंदर से उन्होंने यूरिया निकाला सत्ताईस ग्राम।
यानी पर लीटर 9 ग्राम उन्होंने निकाल दिया, पॉइंट तीन उनसे रह गया होगा। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बहुत लंबा प्रोसेस किया था। सबसे पहले इसको उबाला, उबालने के बाद जब बिल्कुल थोड़ी क्वांटिटी में रह गया ब्राउन ब्राउन सा, उसके बाद इनके अंदर इथेनॉल वगैरह काफ़ी चीज़ें डाली और कई केमिकल रिएक्शन से उसे गुजारा और उसके बाद में कुछ इस प्रकार का यूरिया उन्होंने निकाल दिया। उनका पूरा का पूरा वीडियो जो है वो यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा। आप अगर आप देखना चाहते हैं उनके तरीके से तो नाइल रेड का यूट्यूब चैनल सर्च कीजिएगा, वहां पर आप देख सकते हैं। लेकिन भारतीय बाजार का जो तरीका है वो दही से यूरिया बनाने का आपको समझ आ गया होगा। दही लीजिए, कॉपर के बर्तन डालिए, मटके में पैक कीजिए, 10-15 दिन के लिए अच्छे से रख दीजिए। उसके बाद उसे निकालिए और निकालने के बाद उसे उसके अंदर पानी मिलाकर और सब्जी है, फूल है, फसल है, उसके ऊपर स्प्रे कर दीजिए। अगर ऐसे नहीं करनी तो जब पानी लगाएंगे तो पानी के अंदर घोल दीजिए। फ्लड इरिगेशन कर रहे हैं तो जहां से पानी घुस रहा है खेत के अंदर वहां पर इसको डालते रहिए और उससे पूरे खेत में यूरिया की जगह ये फैल जाएगा। तो ये दोस्तों तरीका है घर पर यूरिया बनाने का। खैर ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और देखते रहिए abc india।